कितना योग्य मानते हैं इस कॉन्टेक्स्ट और इस सेंटेंस की को यूज़ करना कि ये मोदी जी की सेना है?
नहीं, BJP के प्रचार में सब लोग अपने आप को सेना ही बोलते हैं, लेकिन हम किस सेना की बात कर रहे हैं? क्या हम भारत की सेना की बात कर रहे हैं या हम पॉलिटिकल वर्कर्स की बात कर रहे हैं? मुझे नहीं पता कि क्या संदर्भ है. अगर कोई कहता है कि भारत की सेना मोदी जी की सेना है तो वो गलत ही नहीं है, पर वो देशद्रोही भी है. भारत की सेनाएं भारत की हैं, किसी पॉलिटिकल पार्टी की नहीं है. भारत की सेनाएं तटस्थ हैं, अपने आप के अंदर इस चीज़ में सक्षम हैं कि पॉलिटिक्स से अलग रहें. तो पता नहीं मुझे कि कौन ऐसी बात कर रहा है. एक ही दो लोग हैं जो जिनके, जिनके मन में ऐसी बातें आती हैं जो कि उनके पास और कुछ है नहीं.
तो अगर मोदी जी की सेना को एक टेररिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू में कि Pakistan को किस तरह से सबक सिखाया, अगर उसमें इसको यूज़ करते हैं तो आप सहमत?
नहीं, मैं देखिए मोदी जी की सेना नहीं है. Let's let's be quite clear. Bharat की सेना की आप बात करते हैं तो मैं भारत की सेना की बात करूं. अगर आप पॉलिटिकल वर्कर्स की बात करें, जिसको कि कई बार हम मोदी जी की सेना, भारतीय जनता पार्टी की सेना ये बोल सकते हैं, लेकिन उसमें और भारत की सेना में फर्क है.
एडमिरल रामदास जो पूर्व नौसेना के अध्यक्ष रहे हैं, जनरल हुडा जो नॉर्दर्न कमांड के भी हेड रहे हैं, इन दोनों ही ने अपने बयानों में हाल ही के कुछ दिनों में कहा है कि politicisation of the arm forces बहुत ज़्यादा हो गया है, बहुत ज़्यादा बढ़ गया है।
उन्होंने पॉलिटिकलाइजेशन नहीं कहा,
इस बात पे आप,
पॉलिटिकलाइजेशन उन्होंने नहीं कहा. उन्होंने कहा कि सेना की उपलब्धियों को पॉलिटिकल पर्पसेस के लिए लगता है इस्तेमाल हो रहा है, और डीएस हुड्डा ने कहा नहीं करना चाहिए. किसी ने ये नहीं कहा कि पॉलिटिसाइजेशन हो रहा है. मैं
पर जब सर्जिकल स्ट्राइक्स पे मूवी बने,
नहीं नहीं एक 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 मिनट, एक मिनट, मूवी तो सबके ऊपर बनती है भाई. एक प्रहार मूवी बनी थी आतंकवादियों के खिलाफ, तो इसका मतलब क्या है? और बहुत साल पहले बनी थी, नब्बे के दशक.
पॉलिटिकल पॉलिटिकल रैलीज में बैकड्रॉप में सीआरपीएफ के जवानों के चेहरे।
देखिए एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, ये ये जो आ, कई बार आ, मीडिया उठाता है ना, मुझे बताइए, मैं यहाँ पे एक बैनर लगाऊं कि मैं अपने चवालीस जवान जो शहीद हुए हैं उनको श्रद्धांजलि देना चाहता हूँ, क्या वो पॉलिटिसाइजेशन है? और जो लोग अगर कहते हैं पॉलिटिसाइजेशन है तो मेरे ख्याल से उनको कक्षा वन से दोबारा पढ़ना शुरू करना चाहिए कि पॉलिटिसाइजेशन क्या होता है.
सेना पे सवाल करना तो एक बहुत ही नॉर्मल प्रोसेस है।
एक एक मिनट, एक मिनट, जो आप ये कमेंट्री सुन रहे हैं वो सेना के बारे में सवाल की बात नहीं है. अगर मैं कहूं कि मैं आपके ऊपर सवाल करता हूं तो मैं आपकी अस्मिता पर, आपके कैरेक्टर पर, आपके चाल चलन के ऊपर सवाल कर रहा हूं.
आज तक भारत की सेनाएं देश के लिए रही हैं, तो कोई कहे कि उनके ऊपर मैं सवाल उठाना चाहता हूं, आप उनके ऊपर ट्रस्ट नहीं करते। अगर आप उनके ऊपर ट्रस्ट नहीं करते तो किसके ऊपर ट्रस्ट करेंगे?
एयर चीफ ने एकदम साफ बयान दिया था कि हमारा जो मिशन था हमने उस मिशन को बखूबी निभाया, उसके बाद हम वापस आ गए. मैं वहाँ नहीं गया इसको गिनने कि कितने डेथ्स हुए हैं, है ना, लेकिन अमित शाह की तरफ से बयान आया कि लगभग ढाई सौ तीन सौ डेथ्स हुए हैं वहाँ पर.
बिल्कुल। देखिए, आप, आप
तो जब इस बात पे सवाल उठाते हैं तो ये क्यों कहते हैं कि सेना पर सवाल ना उठाए?
सेना मिशन को पूरा करती है, सेनाएं रियलिस्टिक असेसमेंट देती हैं, उसको बफर अप नहीं करती हैं, उसको और भी इसके लिए शब्द इस्तेमाल किए जाते हैं, उस पर लिपस्टिक नहीं लगाती हैं, ठीक है। तो अगर आप इसी चीज़ के ऊपर बार-बार सवाल उठाएंगे तो उन्होंने आकलन दिया, क्योंकि एक टेक्निकल इंटेलिजेंस थी कि तीन सौ के करीब मोबाइल एक्टिव थे, तो एक फिगर दे दी उन्होंने कि ढाई सौ। अब आप नहीं जी, उन्होंने तो ढाई सौ बोला है, उसने दो सौ इक्यावन बोला है। ये छींटाकशी सिर्फ वही लोग कर सकते हैं जिनको कोई ज्ञान नहीं। जैसे एक बहुत खूबसूरत ट्वीट राहुल गांधी जी ने किया, डीआरडीओ को तो मैं प्रशंसा करता हूं, प्राइम मिनिस्टर को मैं वर्ल्ड थिएट्रिक्स डे विश करता हूं। क्या बोलना चाहते हैं आप? This is in Hindi called निकृष्ट मानसिकता and a low down mentality. Just because आप मोदी जी की टांग खींचना चाहते हो तो आप कुछ ना कुछ बोलना चाहते हो।
कई कमेंटेटर्स कंपेयर कर रहे हैं दो हज़ार चौदह को दो हज़ार उन्नीस से. उनका कहना है कि दो हज़ार चौदह में जो नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट, जब नरेंद्र मोदी जब खुद बाहर गए थे तो सॉल्यूशंस के बेसिस पे वोट्स मांगे थे, लेकिन अब कई लोग ऑब्जर्वर्स का कहना है कि कम्युनल स्लैंट हो गया है, कहीं ना कहीं हम लोग एक तरह से रिलीजियस एंगल्स पे वोट्स मांगे जा रहे हैं. जो पंद्रह लाख आने वाले थे वो नहीं आए, लेकिन जो लोग, जिन पे एलिगेशन से वो चले गए हैं देश को इवेड करके.
दो हज़ार चौदह के अंदर मुद्दे सिर्फ दो थे, और दो मुद्दे थे कि जो सरकार है वो फैसले लेने में नाकाम है, और दूसरा मुद्दा था भ्रष्टाचार है, और कुछ नहीं था। दो हज़ार उन्नीस के अंदर मुद्दे दो हैं, विकास, विकास और विकास, और दूसरा हमें अपनी संप्रभुता की रक्षा करने के लिए अच्छे फैसले चाहिए। That's all. पंद्रह लाख की बात इसलिए चली थी कि अगर जितना पैसा हमारा बाहर गया है, अगर वो सारा आता है तो वो इसके बराबर होगा कि पंद्रह लाख रुपए हर के अकाउंट में जा सकें।
क्या वो पैसा सारा आ गया? चल रहा है ना काम?
पिछले पाँच सालों का अगर आप आकलन करें तो इस गवर्नमेंट की कश्मीर पॉलिसी को लेके आप खुद कितने संतुष्ट हैं? कश्मीरी लोग एंटी इंडिया नहीं है, ये आपने उस उसमें रखा था और आपने ये कहा था कि यूथ को हमें हैंडल करने की ज़रूरत है और उनको जो प्रोपेगेंडा फीड किया जा रहा है उससे नुकसान हो रहा है।
नहीं है।
तथागत रॉय जो मेघालय के गवर्नर हैं, उन्होंने पुलवामा के बाद ये ट्वीट करके कहा कि I am inclined to boycott everything Kashmiri. Dehradun की अगर बात करें तो पोस्ट पुलवामा वहाँ पे भी संघ परिवार के जो अफिलिएट्स हैं uh, कश्मीरी स्टूडेंट्स पे काफ़ी हमले हुए। कई कॉलेजेस ने ये कहा कि अब अगले साल से हम उनको नहीं एनरोल करेंगे। कहीं ना कहीं एक कॉन्ट्रास्ट है, क्या इस बात को आप नहीं मानते?
मैं दो चीज़ आपके, आपने जो कुछ अभी तक बोला उसमें दो तीन चीज़ मैं पिकअप करता हूँ। तथागत जी ने क्या कहा, उनके, उनकी बातें हमेशा तो कंट्रोवर्सी में रही हूँ, मैं उसके ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं देता और ना ही मैं टिप्पणी करूँगा। एक आदमी कुछ बोलता है उसको छोड़ दीजिए, चाहे वो कोई बात नहीं, वो, वो जम्मू और कश्मीर का गवर्नर नहीं है।
बट वो गवर्नर है, बट आप उनको क्रिटिक नहीं करेंगे और you don't, you agree और you disagree with?
No, I, I, I don't even consider it, it's, it's immaterial to my way of thinking.
Okay
ठीक है, वो क्या बोल रहे हैं क्या नहीं बोल रहे, उनकी क्या सोच है वो उनकी सोच है, ठीक, सरकार की सोच नहीं है। दूसरी चीज, आपने कहा संघ एफिलिएट्स, मुझे नहीं पता कि किस संघ एफिलिएट की आप बात कर रहे हैं। मेरा जो ज्ञान है, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ भारत को जोड़ना चाहता है, तोड़ना नहीं चाहता।
सर, आप डिस्प्यूट करने के देहरादून में क्या हुआ था उन दिनों में?
मैं, मैं वो, मैं, मैं फैक्ट को डिस्प्यूट नहीं कर रहा, मैं सिर्फ, सिर्फ संघ एफिलिएट्स, मुझे नहीं पता कौन, कौन सा एफिलिएट था, पर मेरी जो नॉलेज है,
बट सर वहाँ BJP की सरकार है तो लोग तो कहेंगे कि क्यों BJP क्लैम्प डाउन नहीं कर रही, ऐसा क्यों हो?
वो मेरी नॉलेज के हिसाब से जो संघ के बारे में मैं वो आपसे शेयर कर रहा हूँ। जहाँ तक पुलवामा का सवाल है, इंसिडेंट था, अब आपको देखना है कि उसको वो कैसे हुआ, क्यों हुआ, क्या करना है। और जहाँ तक यूथ का सवाल है कि अगर आप यूथ को एंगेज नहीं करेंगे तो वो खराब प्रोपेगेंडा का और प्रचार का शिकार बन जाए।
तो जो देहरादून में हुआ, जो कई और जगहों पे हुआ था आफ्टर पुलवामा, क्या उन बातों का आप खंडन करते हैं?
वो एक, मैं तो खंडन करता हूँ, मैं तो खंडन इसलिए भी करता हूँ कि अगर चौरासी में हमारे सिख भाइयों के ऊपर हमला हुआ, मुझे बुरा लगा। अगर कोई वहाँ पे नारे लगा रहा था, कोई जश्न मना रहा था और उसको कुछ लोगों ने पीट दिया, तो ये एक नेचुरल रिएक्शन है।
चाइना की सारी पोजीशंस, चाहे वो एनएसजी के बारे में हो, मसूद अजहर के बारे में हो, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के बारे में हो या ट्रेड सरप्लस के बारे में हो, कहीं भी चेंज तो चाइना का कोई नहीं नज़र आया। तो इंडिया का गेन क्या है सर, और पाँच साल में आपको क्या लगता है?
देखिए ऐसा है, हम इंस्टेंट नूडल के ज़माने में दो मिनट के अंदर नूडल तैयार। डिप्लोमेसी और देशों के संबंध इंस्टेंट नूडल नहीं है। जहाँ तक सीमा विवाद है उसकी जटिलताएं हैं, उसमें समय लगेगा, लेकिन बाकी चीज़ें तो सुधारी जा सकती हैं और उसके अनुरूप काम चल रहा है। पीपल टू पीपल कांटेक्ट है, व्यवसाय है, निवेश है,
बट सर व्यवसाय में भी ट्रेड ट्रेड सरप्लस तो अभी भी चाइना का बढ़ ही रहा है.
तो ट्रेड सरप्लस बढ़ेगा। आप, आप, आप अगर सोचते हैं कि आपका सामान इंफीरियर है और दूसरा सामान उससे सस्ता है, आप सस्ते सामान को लेंगे तो ट्रेड सरप्लस तो बढ़ेगा ना। भाई आपके यहाँ चादर बनती है इतनी अच्छी कॉटन की, सौ रुपये की, उसको आप लेना नहीं चाहते, आप तीस रुपये की सिंथेटिक मिक्स चादर लेना चाहते हैं जिससे आप बीमार पड़ सकते हैं। किसकी गलती है
Are you saying that the Indian public is to be blamed for this?
भाई? हम सस्ती चीज़ों के ऊपर जाते हैं, आम हमारी एक मेंटालिटी है।
पर सर आपने काफ़ी कन्वीनियंटली पूरे गवर्नमेंट के जो एफर्ट सक्सीड नहीं हो पाए पाँच सालों में, आपने इंस्टेंट नूडल की बात की, लेकिन पाँच साल is not instant noodle. उसको आपने इजीली एक लोगों के एटीट्यूड पे आपने आ,
पाँच साल, पाँच साल, पाँच साल देशों, देखिए ऐसा है, पाँच साल देशों के संबंध में इंस्टेंट नूडल है,
तो आप होपफुल हैं, लेकिन हमारे पास रिजल्ट नहीं है कोई भी आज।
रिजल्ट आएंगे, रिजल्ट,
Pakistan की अगर हम बात करें तो ये सरकार का 2014 से मैं देख रहा हूँ नैरेटिव रहा है कि अगर Pakistan हम पे कोई एक्टिविटी करता है तो हम डबल उसको इंटेंसिटी से रिस्पॉन्ड करते हैं। इसके बावजूद हम देख रहे हैं कि जो लेवल ऑफ वायलेंस है, कश्मीर की बात करें, सीज फायर वायलेशन की बात करें, तो हम 10 साल 15 साल पुराने जो आंकड़े हैं उसके अब कंपैरिजन में आने लगे हैं। Situation is not changed, it has regressed.
क्योंकि ये चीज़ें लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर डायनेमिक्स अलग होती है, अलग तरह की डायनेमिक्स है। दोनों सेनाओं के बीच में शांति भी होती है, ये उनके कमांडर्स के ऊपर डिपेंड करता है। अगर बाजवा साहब कहते हैं कि नहीं दिखाओ कि हम बड़े अच्छे तगड़े मजबूत पंजाबी हैं, बात अलग होगी। आपको पता है वो दूसरी तरफ कितने मरे हैं, उस तरफ से एडवर्टाइज नहीं होता है, हमारी तरफ वो एकदम से न्यूज़ में आ जाता है, ठीक है। फिर हम सोचते हैं अरे यार हमारी तरफ तो दो मर गए, हो सकता है उस दो के मुकाबले में उधर छह मरे हों।
2012 में जब आप रिटायर्ड हुए Indian Army से, जन लोकपाल की भी बात की थी और आप खुद अन्ना हजारे के साथ स्टेज पर गए। आज भी जन लोकपाल तो नहीं है, लेकिन जो लोकपाल है वो भी फंक्शनल नहीं है, और आप उस सरकार का एक तरह से हिस्सा भी हैं।
लोकपाल क्यों नहीं है? आपने जो बिल बनाया उसमें एक ऑपोजिशन लीडर की आवश्यकता थी, आपके पास ऑपोजिशन का लीडर नहीं है। अब आप उसको कहते हैं कि आप आइए, वो कहता है नहीं पहले मुझे ऑपोजिशन लीडर की पूरी सुविधा दो, वो प्रॉब्लम है।
प्रॉब्लम सरकार की नहीं है,
कई ऑब्जर्वर्स तो ये कह रहे हैं कि ये एक बहुत ही कन्वीनियंट सिचुएशन है जहां कोई भी नहीं चाहता तो प्रोसीजर्स को लेके हम उसको डिले करते रहें,
कन्वीनियंट सिचुएशन नहीं है ना। मुझे बताइए इसके अंदर सरकार क्यों नहीं चाहेगी? क्या सरकार पिछली सरकारों के नहीं नहीं एक, एक मिनट, क्या पिछली सरकारों की तरह भ्रष्ट सरकार है क्या?
क्योंकि उसके ऊपर एक अकाउंटेबल बॉडी बनेगी जो
कोई भ्रष्टाचार का आरोप है क्या इस सरकार पर?
बार बार गाज़ियाबाद का एयर पोल्यूशन के मामले में काफ़ी ऊंचा रैंकिंग आता रहा है। Recently national clean air programme भी गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया, उसके बावजूद uh, गाज़ियाबाद की air is one of the worst in the in the world.
मैं आपको समस्या बताता हूं क्या है। जो मेजरिंग स्टेशन लगाया है पॉल्यूशन के लिए, वो ऐसी जगह है जो एक्चुअली वहां पे पॉल्यूशन ज़्यादा है। गाज़ियाबाद का पॉल्यूशन ज़्यादातर डस्ट रिलेटेड पॉल्यूशन, जो कि बिल्डिंग्स जो बन रही हैं, जो नई चीज़ें खड़ी हो रही हैं, उसके ऊपर जिस तरह का कंट्रोल होना चाहिए वो कंट्रोल नहीं है। और आज की बात नहीं है, ये बहुत दिनों से चला आ रहा है। और ये पॉल्यूशन कम करने के लिए ये हमारे आगे के एजेंडा में है कि इसको हम कैसे करेंगे।
डिप्लोमेटिक कोर जो है उन्होंने भी एयर पोल्यूशन को लेके अपने प्रोटेस्ट, अपने रिजर्वेशंस एमईए को बताए थे। एमईए ने भी उसका नोट लिया था। कहीं ना कहीं एक इंटरनेशनल एम्बेरसमेंट हो रहा है, ये आप नहीं मानेंगे?
इंटरनेशनल एम्बेरसमेंट नहीं है। आप रोज़ अखबार में निकालेंगे पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है, जो बाहर से आया है वो, वो भी पढ़ता अखबार, सनसनीखेज खबर है, तो वो आपके लिए दिक्कत पैदा करता है। जिस टाइप का पॉल्यूशन दिल्ली में है, जो डिप्लोमेटिक कोर ने बात की वो दिल्ली की बात है। पॉल्यूशन प्रॉब्लम है जिसको ठीक करने के लिए उपाय सोचने चाहिए। मेरा अपना मानना है कि सरकार सोच रही है।